हम बात कर रहे हैं गेल इंडिया की आज के दिन की बात करें तो इस टॉक में आमको 2% के उपर के आफ साइट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है इससे पहले वीडियो में अगर आपने हमारी वीडियो देखी होगी और रेग्यूलर आप वीवर्स हो तो आपको पता ह होगा कि जब गिरावट आई थी बांज बैक के साथ आमने 240 तक के तारगेट को डिसकस किये थे जो कि इसका राजिस्टन्स था जहां इससे पहले भी इस टॉक ने रिजेक्शन लेकर गिरावट डिकाई थी आगें यहां भी गिरावट डेखने के लिए मिली तो देख सकते इस टॉक ने बांज बैक करके 240 तक के तारगेट को हिट करते है नजर आ रहा है और उसी के आसपास क्लोजिंग दे गाया है गिरावट के बाद बांज बैक कर रहा है इस बांज बैक के साथ अपने इस हाई के जहां से इस से पहले रिजेक्शन लिया था 248-249 का जो लेवल वहां से रिजेक्शन लिया था तो उसके ब्रेक ओट के चांस बनेंगे अगर हम गेल इंडिया के चार्ट पैटरन पर नजर दाले दोस्तों तो हम देख सकते हैं लगातार हमको एक ट्रेंड में स्टॉक काम करता नजर आ रहा है गिरावट पर गिरावट जरूर आये करेक् डान नहीं किया है और बॉन्स बैक कर रहा है अपने सपोर्ट लेवल से एक ट्रेंड लैन पर इस्टॉक काम कर रहा है तो इस हिसाब से जो इसका रिसेंट हाए जहां से इससे पहले गिरावट डिखाए थी इसके ब्रेक ओट के चांस बनेंगे बड़ी बाइंग बड़े जम्ट के देखने के लिए मिला है देख सकते लगातार बड़ी बाइंग देखने के लिए मिलिए तो उस हिसाब से 240 के पास से अभी तक उतनी बड़ी गिरावट सेलिंग देखने के लिए नहीं मिले तो ब्रेक ओट के चांस बनेंगे लिए नीचे की ओर 235 का लेवल की बात रही तो जैसे कि हम चार्ट पैटन इसका देख सकते लगातार हमको बुलिश नजर आ रहा है अब ट्रेंड में स्टॉक लगातार हायार हाय चार्ट पैटन तो इस हिसाब से ब्रेक ओट डेखने के लिए मिल सकता है नजरे 240 के लेवल पर रहेगी जैसे इसको ब्रेक करेगा नेक्स तारगेट 250 और इसके ब्रेक ओट के बाद गेल इंडिया आप शॉट टम में ही 260 तक के तारगेट डिका सकता है यहां तक का जंप स्टॉक दिका सकता है फिर 260 का लेवल गेल के लिए मेजर रजिस्टन्स रहेगा विडियो एजुकेशन परपस के लिए कोई अगर आप डिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दीगई लिंक से कर सकते हो